नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical gardening with Abhi में। दोस्तों, Monsoon Season दस्तक दे चुका है, बारिश रात से लगातार हो रही है, अभी थोड़ी देर के लिए रुकी है। तो मैंने सोचा कि कुछ जो बारिश के ज़रूरी काम हैं, गार्डन वर्क, जो कि आप सभी को अपने गार्डन में ज़रूर करना चाहिए Monsoon Season में, जिससे कि आपके पौधे हेल्दी रहेंगे और आप अपने गार्डन में खुश रहेंगे। तो मैं कुछ गार्डन वर्क हैं जो आप सभी के साथ शेयर करना चाहता हूं। अगर आप भी प्लांटिंग करना चाहते हैं गार्डन में, अपने टेरेस पे पौधे लगाना चाहते हैं, तो ये कुछ ज़रूरी काम जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा, कोई भी पार्ट स्किप मत कीजिएगा। और चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। और वीडियो अगर लास्ट में आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो। मैं कुछ आठ दस टॉपिक आपको बताऊंगा जो दोस्तों आपको ज़रूर अपने गार्डन में Monsoon Season में करना चाहिए, जिसमें कि पहला जो सबसे खास वर्क है वो है आपको गमले का ड्रेनेज होल चेक करना। क्योंकि बारिश में जब बारिश ज़्यादा होती है तो पानी गमलों में भर जाता है, तो उससे क्या होता है कि ड्रेनेज होल अगर आपका ब्लॉक है तो आपके जो पानी है वो निकलता नहीं है और मिट्टी में पानी बना रहने से जो मिट्टी ज़्यादा गीली हो जाती है, तो आपका वहाँ से ड्रेनेज होल से देखिए इस प्रकार से ड्रेनेज होल होता है, यहाँ से पानी जब बाहर नहीं निकलेगा तो मिट्टी में पानी जमेगा और मिट्टी बहुत ज़्यादा गीली हो जाएगी, जिससे कि आपकी पौधे की रूट्स फंगस लगने लगेंगी, रूट रॉट होने लगेगा, ख़राब होने लग जाएंगी। तो ड्रेनेज होल चेक करना है आपको। ये तो मैंने जो ग्रो बैग्स हैं इनमें चेक कराया है। इसके अलावा आप जो प्लास्टिक के पॉट्स हैं इनमें आप नीचे देख लें, ये ब्लॉक तो नहीं है, या फिर जो सीमेंट पॉट हो या मिट्टी के गमले हो, सभी में आप ड्रेनेज होल चेक कर लें। लेकिन उसके बाद फिर दू, दूसरा वर्क है दोस्तों, वो आपको चेक करना है कि जो आपके छोटे पौधे हैं, जैसे ये आप देख सकते हैं मेरा विनका प्लांट है हाइब्रिड वाले, तो रात भर की बारिश के बाद इन पौधों की दशा आप देख सकते हैं काफ़ी डाउन से हो गए हैं डायरेक्ट पानी गिरने की वजह से। तो इनको आपको सपोर्ट देना है और अगर पौधे सपोर्ट से भी सर्वाइव नहीं कर सकते हैं तो इन्हें आपको कुछ टाइम के लिए शेडेड एरिया में रखना है, जहां डायरेक्ट इन पर बारिश की बूंदें ना गिरें, जिससे कि ये पौधे खराब ना हो, इनकी जो है डंडियाँ गिरे नहीं। तो ये दूसरा वर्क है जो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक बार जब पौधे की ब्रांचेज जो हैं वो डाउन हो जाती हैं, गिर जाती हैं, टूट जाती हैं, तो फिर वो सही से सर्वाइव नहीं कर पाता, उनकी शेप भी बिगड़ जाती है। तो ऐसे छोटे पौधों को आपको शेडेड एरिया में रखना है। उसके अलावा मैं दिखाऊं आपको, ये देखिए मेरी palak है, तो इधर जो मैंने Green net लगा रखा है तो पानी एक जगह इकट्ठा होता है, वहाँ से गिरता है, जिसकी वजह से इस साइड की सारी palak पानी गिरने की वजह से दब गई हैं, गिर गई हैं। बाकी आप देख सकते हैं palak कितनी अच्छी ग्रो हो रही है। तो <clears throat> इन चीज़ों को भी आपको ख्याल रखना है कि ऐसी ऐसी कंडीशन में जब आप देख रहे हैं तो उसे आप पॉलीथिन से या किसी चीज़ से कवर कर सकते हैं, ताकि पानी डायरेक्ट वहाँ मिट्टी में ना गिरे, जिससे कि पौधा वहाँ का ख़राब ना हो। छोटे पौधे, बड़े पौधे जैसे ये बड़ी palak हो गई हैं तो इनमें पानी गिरता है तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सभी पत्ते काफ़ी अच्छे हेल्दी हैं।
तो ये दोस्तों दूसरा काम हो गया। तीसरा दोस्तों कि आपको जो है पौधों को सपोर्ट देना है। बारिश होती है, हवा भी चलती है, बारिश होने से मिट्टी काफ़ी गीली हो जाती है, जिससे रूट्स की पकड़ जो होती है मिट्टी में वो कमज़ोर हो जाती है और जरा सी भी हवा चलती है तो पौधे झुक जाते हैं। तो उन्हें आपको इस प्रकार किसी डंडी की, बांस की मदद से उन्हें सपोर्ट देना है, रोकना है, जिससे कि जब हवा तेज चले या फिर मिट्टी ज़्यादा गीली हो जाए तो पौधे आपके सीधे खड़े रहें, वो गिरे नहीं, उनकी ब्रांचेस टूटे नहीं। फिर जो चौथा काम है दोस्तों, इस प्रकार से देखिए बारिश होने के बाद से आप ज़रूर देखेंगे आपके यहाँ इस प्रकार से खरपतवार निकलने शुरू हो जाते हैं। तो आप इनकी रेगुलर जो है साफ सफाई मिट्टी में से ज़रूर करें, क्योंकि ये एक तो मिट्टी की न्यूट्रिएंट्स न्यूट्रिएंट्स को ले लेते हैं, पौधे को नहीं मिल पाती हैं, और दूसरा कि पौधे की ग्रोथ को ये बाधित करते हैं। तो इस प्रकार आपको चेक करना है, आपके जिस भी गमले में इस प्रकार के वीड्स खरपतवार निकल रहे हैं उन्हें साफ करते रहिए रेगुलर टाइम पीरियड पे। अब पांचवा पॉइंट दोस्तों मैं आपको बताऊं कि बारिश का सीजन, Monsoon Season आते ही हमें अभी जो भी पौधे हमारे हैं, जिस भी पौधे को प्रूनिंग की आवश्यकता है, आप उसमें हार्ड प्रूनिंग या सॉफ्ट प्रूनिंग कर सकते हैं, जिससे कि जो नई ग्रोथ निकल के आएगी वो काफ़ी अच्छी होगी। तो ये गुलाब का पौधा है मेरा, देखिए यहाँ से मैंने इसे प्रून कर रखा है। तो आप भी जिन भी पौधों की शेप आपकी ख़राब हो गई या फिर उसमें अच्छी ग्रोथ नहीं दिख रही है आपको, तो आप उसमें प्रूनिंग कर सकते हैं। देखिए ये पौधा मेरी जो है गर्मी से परेशान था, काफ़ी ज़्यादा इसमें सनबर्न हुआ है, तो मैंने इसे प्रून कर दिया। अब इसमें नई ग्रोथ निकलने लगी है और जो नई ग्रोथ निकल के आ रही है इनमें बहुत ही जल्द फिर कलियां बनेंगी और उसमें फूल निकलने लगेगा। तो प्रूनिंग आप कर सकते हैं अभी। और प्रूनिंग के बाद आप जो नेक्स्ट पार्ट है वही है कि जो प्रूनिंग करते हैं आप गार्डन में, तो जो भी आपको कटिंग्स मिलती है आप उन्हें लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छा सीजन है ये कटिंग्स को ग्रो करने के लिए। तो आप जिन भी पौधों की कटिंग्स लगाना चाहते हैं अभी आप लगा सकते हैं अपने गार्डन में। नाइन्टी नाइन परसेंट सक्सेस रेट होता है गार्डन Monsoon Season में, अगर आपने इन्हें पूरी मिट्टी को जो है ज़रूरत से ज़्यादा गीला होने से बचा लिया तो। तो ये अगला टॉपिक यही था दोस्तों कि आप प्रूनिंग करके उन्हें कटिंग्स भी लगा सकते हैं। फिर नेक्स्ट है दोस्तों कि आपको Monsoon Season में फर्टिलाइज़र क्या देना है और कब देना है। तो दोस्तों अभी मैं आपको बता दूं कि जो Monsoon Season में हमें फर्टिलाइज़र देना है वो ड्राई कंपोस्ट देना है, लिक्विड कंपोस्ट हमें नहीं देना है। क्योंकि लिक्विड कंपोस्ट जब हम मिट्टी में देते हैं तो लिक्विड कंपोस्ट देने के बाद जब बारिश होती है और पानी से हमारा पूरा गमला भर जाता है तो वो फिर ड्रेनेज होल के रास्ते पूरा का पूरा कंपोस्ट निकल जाता है। जब ड्राई कंपोस्ट हम देते हैं तो उसे आ, मिट्टी में डिजॉल्व होने में थोड़ा टाइम लगता है। तो जब वो वाटरिंग होती है, बारिश का पानी गिरता है, तो उसमें क्या होता है कि वो मिट्टी में मिल जाता है और धीरे धीरे उसमें मिट्टी में डिजॉल्व होता है बारिश के पानी के साथ, तो वो पौधों को न्यूट्रिएंट्स प्रदान करता रहता है। अब एक चीज़ और दोस्तों कि कैसे देनी है, तो जब बारिश हुई हो और मिट्टी पूरी तरह से गीली हो उस टाइम पे आपको कंपोस्टिंग नहीं करना है। मैं आपको दिखाऊं, जैसे ये गमला देखिए आप, इसमें मिट्टी पूरी तरह से गीली है। रात से हमारे यहाँ बारिश हो रही है तो मिट्टी पूरी तरह से गीली है। अभी इसमें हमें कंपोस्टिंग नहीं करनी है, थोड़ा हम वेट करेंगे। जब मिट्टी हल्की ड्राई होगी तो इसकी हम एक बार हल्की गुड़ाई कर लेंगे और फिर हम इसमें ड्राई कंपोस्टिंग, जिसमें आप Vermi compost, cow dung compost या फिर किचन वेस्ट से बना हुआ कंपोस्ट, लीफ मोल्ड कंपोस्ट, कोई भी कंपोस्ट आप इसमें दे सकते हैं और उसे फिर दे के छोड़ दीजिए। और कंपोस्टिंग कब देना है तो दोस्तों 15 से 20 दिन में एक बार कंपोस्टिंग कीजिए आप। बारिश के सीजन में फ्लावर में दे रहे हैं, फ्रूट प्लांट में दे रहे हैं, वेजिटेबल प्लांट में दे रहे हैं, <clears throat> वो उस पौधे की आवश्यकता अनुसार आप 15 से 20 दिन में महीने में एक बार दे सकते हैं। अब दोस्तों अगला टॉपिक भी मैं बता दूं आपको, ये आप देख रहे हैं रात भर बारिश होने के बाद मेरे सभी गमलों में मैं आपको दिखा दूं कि पानी किसी में भी होल्ड नहीं हुआ है। तो मिट्टी जो आपने बना रखी है या जो बना रहे हैं वो इस प्रकार ही बनाइए कि मिट्टी में पानी होल्ड ना हो गमले में। आपको मैं दिखाऊं, ये देखिए, ये मेरा बोगनवेलिया लगा हुआ है, इधर इधर टिकोमा लगा हुआ है, इसमें भी आप देख सकते हैं पानी बिल्कुल भी नहीं होल्ड है। आप देख सकते हैं विनका प्लांट में, किसी भी पौधे में आप मेरे देख लीजिए पानी होल्ड नहीं है। तो जो मिट्टी आप बनाएं वो इस तरह से बनाएं कि उसमें पानी आते ही ड्रेन हो जाए, निकल जाए। तो कैसे मिट्टी मैंने बनाया हुआ है, मैंने thirty percent garden soil, thirty percent rice के साथ हमने थर्टी परसेंट कंपोस्ट लिया है और बाकी के टेन परसेंट में हमने लिया है नीम खली, Bone meal, सरसों खली, ये सारी चीज़ें मिला के हमने मिट्टी को तैयार किया हुआ है। तो आप भी मिट्टी इस तरह से बना सकते हैं जो कि हल्की भी होगी आपके टेरेस के लिए और काफ़ी ज़्यादा अच्छा इसका ड्रेनेज सिस्टम होगा। दोस्तों मैंने इसमें Cocopeat से बचा है क्योंकि Cocopeat मॉइस्चर को काफ़ी ज़्यादा होल्ड करता है और बारिश में हमें मॉइस्चर ज़्यादा होल्ड नहीं करना है मिट्टी में। तो इसके बाद दोस्तों हम नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं। तो दोस्तों जो नेक्स्ट टॉपिक है, जो पौधा आपका काफ़ी टाइम से एक ही गमले में लगा हुआ है, काफ़ी बड़ा हो गया है पौधा, अब उसकी ग्रोथ रुक चुकी है, तो आप इस सीजन में, इस Monsoon Season में उसकी रिपॉटिंग कर सकते हैं। तो सबसे बेस्ट टाइम होता है रिपॉटिंग का। बड़े से बड़े पौधे को आप रिपॉट कर सकते हैं। तो रिपॉट करने के लिए आपको ज़रूरी है कि आपकी मिट्टी गमले की जो है पूरी तरह से गीली ना हो, थोड़ी ड्राई हो, क्योंकि ड्राई मिट्टी रूट से काफ़ी अच्छे से निकलती है, गमले में से भी काफ़ी अच्छे से बाहर आएगी। गीली मिट्टी होगी तो वो गमले में से बाहर आने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है। तो आप कोशिश करें कि बारिश होने के एक दो एक दिन बाद, जब हैवी बारिश आपके यहाँ मानसून हो, मानसून की बारिश आई हो, तो उसके अगले दिन जब मिट्टी थोड़ी ड्राई हो जाए तब उसको रिपॉट करें। और रिपॉट करने के बाद आप उसकी रूट्स प्रूनिंग करके वापस उसी गमले में या उससे बड़े गमले में लगाना चाहें लगा सकते हैं। तो रिपोर्टिंग के लिए बेस्ट टाइम है। और जो भी पौधे आपके बड़े हो गए हों, काफ़ी टाइम से लग रहे हों, जिनमें ग्रोथ नहीं है, उन्हें आप ज़रूर इस मौसम में रिपोर्ट कर लीजिए।
फिर दोस्तों इसके बाद मैं अगला टॉपिक बताऊँ कि जो बारिश का पानी है उसे हमें स्टोर कर लेना चाहिए। जैसे कि देख सकते हैं आप, मैंने इस गम, कल रात बारिश का अनुमान था तो मैंने इस टब को बाहर रख के छोड़ दिया था और इसमें पानी इकट्ठा हो गया। तो आप जो दो चार आपके पास बकेट हों, बाल्टी हों, टब हों, उन्हें बारिश में बाहर छोड़ दीजिए और वो जब पानी से भर जाए तो उन्हें एक जगह पे स्टोर कर लीजिए। जब बारिश बंद हो जाए तो आप वो पानी से दोबारा से गमलों की सिंचाई कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है बारिश का वाटर पौधों के लिए। काफ़ी ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स होते हैं तो पौधों की ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो इसे रेन वाटर स्टोर करके रख सकते हैं आप अपने पौधों को बाद में ये पानी से सींचने के लिए। फिर दोस्तों लास्ट टॉपिक पे आते हैं कि बारिश के बाद क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा फंगस आते हैं हमारे पौधों में, क्योंकि पौधे गीले होते हैं, पत्तियाँ काफ़ी गीली होती हैं, मिट्टी भी गीली होती हैं और जो सूखे पत्ते होते हैं वो पौधों से लगे होते हैं, तो फंगस का काफ़ी डर होता है और छोटे छोटे की, की जो कीट लग जाते हैं। तो नीम ऑयल का स्प्रे या फंगिसाइड का स्प्रे आपको रेगुलर इंटरवल पे ज़रूर करना चाहिए, खास करके बारिश के, बारिश अगर आपके यहाँ आज हुई है तो नेक्स्ट डे ज़रूर करें आप। किसी ट्राइकोडर्मा या फिर बेविस्टीन साफ, ये फंगिसाइड पाउडर है, इनसे नहीं करना चाहते तो आप राख का छिड़काव कर सकते हैं या फिर नीम ऑयल का स्प्रे आप अपने प्लांट्स पे ज़रूर करें। तो दोस्तों ये कुछ बातें थीं जो आपको बारिश में ख्याल रखना चाहिए। और मैं एक प्लस और बता दूं आपको कि बारिश के सीज़न में जब भी आप कोई वेजिटेबल या फ्लावर जो भी लगाने की कोशिश कर रहे हैं, लगाने जा रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, तो आप ये चीज़ जान के लगाएं कि ये इस पौधे का सीज़न है या नहीं, इस सीज़न में ये पौधा ग्रो करेगा या नहीं। तो <clears throat> इस हिसाब से लगाएं, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि हम बिना सीज़न के कुछ पौधे लगा लेते हैं और उनमें ग्रोथ नहीं होती है, उनमें फल नहीं बनते हैं, तो हम परेशान होते हैं कि हमने तो सब कुछ अच्छे से किया है फिर भी इसमें ग्रोथ नहीं आ रही है। तो मैं आपको बता दूं, देखिए मैं इसका एक सेपरेट वीडियो आएगा कि कौन-कौन सी वेजिटेबल्स हैं जिन्हें हम अभी लगा सकते हैं। हालांकि कुछ मैं शॉर्ट में बता दूं, भिंडी, तरोई, लोबिया, खीरा, ये कुछ वेजिटेबल्स हैं जिन्हें आप अपने गार्डन में अभी इस सीज़न में लगा सकते हैं। इसके अलावा बैंगन है, मिर्च, पालक, ये सब लगा सकते हैं आप। तो ये चीज़ें पता करके लगाएं कि किस वेजिटेबल का सीज़न अभी चल रहा है जिसे हमें लगाना चाहिए। अन्यथा हम कुछ भी लगाएंगे तो उसमें हमारी एनर्जी, हमारे जो रिसोर्स हैं, सारी चीज़ें वेस्ट होती हैं और फिर हमें सेटिस्फाइड नहीं हो पाते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। कोई सवाल हो, कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।